एलो एब्रीवन वेलकम टू ससी इस्टंट एकजाम एससी के इस्टंट एकजाम में आप सभी कस्वा गयता है दोस्तों आज आपके लिए लिकर आएं सुन्यों की संख्या ग्याद करना तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को देखते हैं हमारा फर्स्ट कुिस्ट्ट है 1 इंटो 2 इंटो 3 इंटो 4 इंटो 5 इंटो . में सुन्यों की संख्या ग्याद कीजिए तो ऐसे क्विश्चन को सौल्व करने के लिए सबसे पहले में क्या करना होगा देखिए जब यह आईसा क्विश्टेन आये तो हमें पांच का भाग जाएगा, अगर पांच का भाग देंगे तो यहाँ पर पांच का भाग नहीं जाएगा, क्योंकि चार जो हमारी संख्या छोटी है, तो यहाँ पर सुन्यों की संख्या कितनी आ गई, चार, इसको एक बार फिर से समझते हैं, देखिए, यहाँ पर क्या दिया स्रीज में मारे दिया था वन इन्टू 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 पर दिया गया तो सब्सक्राइब से देखते हैं जो न इन टू संखिया ग्याद किजिए को सॉल पहले के लिए सबसे पहले हमने आपको क्या बताया कि जो लास्ट में वारी संखिया दी जाए उसमें हमें 5 से भाग देना है तो यहाँ पर लाश्ट में संख्या कितनी दी गई, यह साथ, अब हमें साथ लिखना है, अब क्या करेंगे, हम 5 से डिवाइट कर देंगे, जब इसको डिवाइट करेंगे तब कितने बार जाएगा बारा, अब देखिए जो बारा गया है, इसमें मारा 5 से भाग फिर चला जा तो यहाँ पर सुन्यों की संख्या कितनी आ गई, पहले बाले में कितनी आ बारा दो, इसको बारा और दो को एड कर देंगे, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, और यह कौन से ऑफशन में है, तो ऑफशन नमबर एपर दिया गया है, तो ऑफशन नमबर एज करेक्ट हो जाएगी, 14 इसदा राइट आंसर हो जाएगा, इसको एक बार से समझते हैं, देखिए, स्रीज में, स्रीज वन इंटू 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 फॉर इंटू इंटू फाइव इंटू डॉडड़ शिक्स्टी में हमने क्या किया, जो लाश्ट में हमारी संख्या इसको हमने 5 से डिवाइट किया, जब 5 से डिवाइट किया, तो यहाँ पर कितने बार गया, 12 बार तो यहाँ पर 12 आ गया, फिर देखिए, यह 5 से संख्या बड़ी है, इसलिए हमने 5 से फिर से भाग दिया, जब 12 में 5 से भाग देंगे, तो कितने बार जाएगा, पांच होगी चौधा यही मारा अंसर हो जाएगा तो आते हैं प्र जो उसे देखते हैं देखिए जो एंगला कुश्चेन हम 5 से इसे डिवाइट कर देंगे, तो कितने बार जाएगा, 20 बार, अब क्या करेंगे, जो 20 आया है, इसमें हम फिर से देखेंगे, क्या 5 से भाग जाएगा, तो देखिए, 5 से यह बड़ी संख्या है, तो यहाँ इसमें 5 से भाग चला जाएगा, तो हम 20 में फर्दर यही मारी सुन्नियों की संख्या हो जाएगी, तो यहाँ से एक से लेकर 100 में सुन्नियों की संख्या कितनी होगी, 24, और यह कौन से ऑफ्षन में है, तो उफ्षन नमबर C पर दिया गया, तो उफ्षन नमबर C लिज़ करेक्ट हो जाएगा, देखिए दोस्तों, इसको एक फैस से डिवाइट किया जब हमने फैस से डिवाइट गया तो यहां पर उसे आपस है जोड़ देंगे Choir और चार को जोड़ा तो यहां पर सुन्यों की संख्या कितनी आ गई 24 और यह हिमारा क्या हो गया आंसर तो आते हैं एंगले कुश्चन पर जो अंगला कुश्चन है उससे देखते हैं तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर ना है तो पली चैनल को सब्सक्काइब कर लें और ज्याद कीजिए तो इस वाग देखियो हमने संगने को सब्सक्राइब करने के लिए हमने आपको क्या बताया है देखिए हमें सबसे प्लस 200 को जोड़ा तो यहां पर कितना गया सो और 24 कितना हो गया 124 और जो सुन्यों की संख्या हो गई वो कितनी हो गई 124 और यहीं मारा क्या हो गया आंसर तो यह हमारे कौन से option में दिया गया और बी पर दिया गया तो option नमबर 20 करेक्ट हो जाएगा देखिए इसको एक बार फिर से समझते हैं यहां पर हमारी स्रीज दी गई थी 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 500 इसमें पूचा गया था सुन्यों की संख्या ग्याद कीजिए जब उने देखा तो यहां मारी संख्या पांस से बड़ी है तो इसमें फिर से वाग सिला जाएगा तो हम फिर पांस से वाग देंगे कितने बार जाएगा चार बार अब जो चार आया है वो पांस से संख्या चोटी है इसलिए पांस का बाग चार में नहीं जाएगा तो अब क्या करेंगे जो हमारी सो औ Central question है वह जो चार-छाही आठ लस इन टो हण्ट्रेड में सुन्यों की संख्या क्या होगी यह कुश्चन सबसे डिफ्रेंट है क्यों कि देखिए यहां पर हमें ढूल संख्या हों में सून्यों की संख्या पूचई गई है तो इस क्विश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा देखिए जह हमने दो से सो तक में देखा तो हमें सम संख्या कितनी मिलती है सम संख्या मिलती है और पचास बिसम संख्या मिलती है तो यहां पर सम संख्या कितनी होगी पचास तो देखिए हम क्या करेंगे सम संख्या तो यहां पर कितने बार जाएगा 10 बार जाएगा और यहां देखिए जब 10 मारा आ गया फिर से इसमें 5 से बाग चला जाएगा तो 10 में हम फिर से 5 का बाग दे देंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा 5 दूनी 10 अब देखिए जो मारा 2 आया है से चोटी है तो अब क्या करेंगे इसको आपस में हम जोड़ देंगे जब ने धस और दो जोड़ा तो यहां पर सुनियों की संख्या कितनी प्राप्त होगी और यह कान से उप्षिन में तो option number C पर दिया गया, option number C is correct हो जाएगा, दोस्तों इस question को एक बार फिर से समझते हैं, देखिए, यह हमारे स्रीज क्या थी, सम संख्याओं की स्रीज थी, तो यहाँ पर देखिए, 2, 4, 6, 8, 10, 100 तक दी गई स्रीज, इसमें जो हमारी 100 तक में संख्याओं होगी, वो कितनी सं पांस का भाग दिया, तो कितने बार गया, 2, अब देखिए, जो 2 आ गया, इसमें 5 से भाग नहीं जाएगा, क्योंकि जो हमारी 2 संख्याओं वो 5 से छोटी है, तो इनको हम आपस में add कर देंगे, 10 और 2 को add किया, तो यहाँ पर कितना आ गया, 12 है, और यही मारा क्या हो इन्टू 9, इन्टू .99 में सुन्यों की संख्या गयाद कीजिए, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या किया गया, यह हमारी विसम संख्या की स्रीज है, देखिए, वहाँ पर संख्या की स्रीज थी, तो वहाँ पर हमने 50 संख्या होती थी 100 तक और 50 कितनी होती थी विसम अब देखिए यहाँ पर जब हमने देखा कि एक into तीन into 5 into 9 और 99 तक येज सरीज गई है तो इसमें देखिए इसमें जब हम till बात सवी मंद्टि और यहाँ पर देखिए इसमें थो सुन्यों के संख्या प्राप्त होगी क्यों कि देखिए इसमें हम गुणा करके भी देख सकते हैं, अगर 5 ती या 15 करेंगे, तो यहाँ पर 15 आएगा, यहाँ पर सुन्यों की संख्या प्राप्त नहीं होगी, अगर हम 9 एंटू साथ का गुणा करेंगे, तो यहाँ पर कितना आएगा, नो सत त्रेसाट आएगा, इसी प्रकार से यहाँ पर संख्याओ, अगर 11 सेजिक करेंगे, तो यहाँ पर कितना आएगा, 9 90, तो यहाँ पर सुन्यों की Pen Arena, यहाँ पर संख्या करेंगे तो यहाँ पर कोई भी संख्याओ, जब भी हमारी संख्याओं की छीरीस दि तो प्ली चैनल को सब्सकाइब कर लें और बेरल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका अपडेट आप लोगों को लगातार मिलता रहा है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें आते हैं इंगले कुश्चेन पर जो अंगला कुश्चेन है उससे देखते हैं देखिए जो अंगला कुश्चेन है वो है वन का स्कॉयर इंटू का स्कॉयर इंटू थ्री का स्कॉयर इंटू फॉर का स्कॉयर इंटू फाइब का स्कॉयर इंटू डॉट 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 हम कर रहे थे सबसे पहले हमें लाश्ट की संख्या देखनी है तो हमने लाश्ट तो आया इसको आपस में एड कर देंगे जब यहां पर कितना आ गया बारा अब देखिए क्या करते हैं। जो हमारा जो भी power लगी हो उसका multiply कर देंगे। यहां पर आगर power सुले का उन्पिला कर देंगे यहां पर कितनी सुन्यों की संखिया जाएगी यहां सुन्यों की संख्या आ जाएगी 24 बारा दूनी 24 और यह कौन से option में है तो option number B पर दिया गया तो option number BH correct हो जाएगा दोस्तों इसको एक बार फिर से चमझते हैं देखिए जब भी हमारी power sum दी जाएं यानि कि 2-2-2 या 3-3 दी जाएं इस परकार से power दी जाएं तो हमें क्या करना है सबसे पहले हमें उसी परकार से question को solve करना है जिस परकार से अभी तक हम करते रहे सबसे पहले हमें देखना है last की संख्या last की संख्या यहां 50 लिखी थी तो हमने 50 को 5 से divide किया तो यहां पर 10 आ गया, फिर हमने देखा कि 10 में मारा 5 से भाग चला जाएगा, जब हमने 10 में 5 का भाग दिया तो कितने बार गया, दो बार, अब जब 2 आ गया तो इसमें 5 का भाग नहीं जाएगा, क्योंकि जो दो संक्या वो मारी 5 से छोटी है, अब क्या करेंगे, इनको आप यहां पर 3 का मल्टीप्लाई कर देते, और यहां पर अगर पावर 4 लगी होती, तो हम 4 का कर देते, 5 लगी होती, 5 जितनी पावर होगी, उतने का मल्टीप्लाई कर देते, और वही मारा क्या हो जाता, आंसर, तो यहां पर हमने 2 पावर लगी थी, 2 का मल्टीप्लाई कर दिय तो यहाँ पर 24 आंसर आ गया, यही मारा आंसर हो गया, तो आते हैं अंगले question पर जो अंगला question है उसे देखते हैं, देखिए जो अंगला question है मारा वो है, 1 का square इंटू 2 का square इंटू 3 का square इंटू 4 का square इंटू 5 का square इंटू .200 का square दिया गया है, इसमें हमसे सुनने की संख्या ग्याद करने को का गया है तो इस question को solve करने के लिए क्या करना होगा हमें power कोई भी लगी हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं सबसे पहले हमें क्या देखना है हमें last की संख्या को देखना है last में हमने जब यहाँ देखा तो 200 लिखा था हमने 200 को 5 से डिवाइट किया जब हमने 5 से इसको डिवाइट किया तो कितने बार गया 5 ओ को 20, 40 बार गया अब क्या करेंगे देखिए जो मारा 40 आया है क्या इसमें 5 से भाग चला जाएगा तो बिल्कुल चला जाएगा क्योंकि यह 5 से संख्या बड़ी है तो यहाँ पर हमने 40 से फिर से हमने 5 को भाग दिया जब हमने 5 का भाग दिया तो कितने बार गया पना 48 यहाँ पर 8 बार गया देखिए अब क्या करेंगे जो मारा 8 आया है इसमें देखिए 5 से भाग फिर चला जाएगा तो हम 8 में फिर 5 का भाग देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा जब हमने 8 में 5 का भाग दिया तो कितने बार गया एक बार अब देखिए जो 1 आया है इसमें 5 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि जो 1 हमारा है वो 5 से छोटा है अब क्या करेंगे इसको आपस में जोड़ देंगे जा हमने इसको आपस में जोड़ा 40 over 8 और 9 को जोड़ा तो यहाँ पर देखिए 40 plus 8 plus 1 को जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना आजाएगा 49 अब क्या करेंगे यहाँ हमने पावर देखी तो यहाँ पावर कितनी लगी है देख कौन से option में दिया गया option number C पर दिया गया तो option number C is correct हो जाएगा देखिए इसको एक बार फिर से समझते हैं हमने जब स्रीच को देखा तो यहां पर क्या लिखा था इसमें हमें सुन्यों की संख्या find करनी थी, जब ने देखा कि यहां पर पावर दो लगी है, पावर से अभी हमें कोई लेना देना नहीं, हमने यहांपर देखा कि लष्ट की संख्या 200 है, तो 200 को हमने 5 से डिवाइट किया, तब 5 से डिवाइट किया तो kитना आ गया, 40, जब यहांपर 40 आ गया, फिर हमने देखा कि इसमें 5 से बाग चला जाएगा, तो आठ पन, 40, यहांपर देखिए 8 आट आ गया, अब जो 8 आया है इसमें 5 से भाग चला जाएगा क्योंकि यह 5 से संख्या बढ़ी है तो यहां फिर हमने 8 में 5 का भाग दिया तो यहां पर कितने भाग गया 5 एकम 5 अब देखिए जो एक आया है इसमें 5 से भाग नहीं जाएगा क्योंकि एक संख्या जो मारी 5 से छोटी है फिर क्या कि हमने 48 और एक को जोडेंगे तो 49 आएगा 49 इंटू 2 करेंगे तो 98 आएगा और यही मारा क्या हो जाएगा 98 सुनियों की संख्या हो जाएगी तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए है तो प्ली चैनल को सब्सकाइब कर लें और वेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जो भी इंटू 2 की पावर 3, इंटू 3 की पावर 3, इंटू 4 की पावर 3, इंटू 5 की पावर 3, इंटू 100 की पावर 3 में सुनियों की संख्या ग्याद कीजिए तो दोस्तों इस क्विस्चन में देखिए हमारी जो पावर है वो यहाँ पर 3 लगी है तो हमें क्या करना है सबसे पहले 25 होता है 100 देखिए जो हमारा 20 आया है इसमें फिर से 5 का भाग चला जाएगा क्योंकि 20 हमारा 5 से बड़ा है तो हमने फिर से 5 का भाग दिया किसमें 20 में जब हमने 5 का भाग दिया तो यहां पर कितना आया 5 को 20 4 आ गया देखिए अब जो 4 आया है इसमें जो 5 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि 4 संख्या है वो 5 से छोटी है तो आप क्या करेंगे 20 और 4 को आपस में add करेंगे जब 20 और 4 को आपस में add करेंगे तो यहाँ पर कितना आजाएगा 24 अब देखिए क्या करना है 24 अब हमें देखना है पावर कि यहां पर पावर कितनी लगी है तो यहां पर पावर तीन लगी थी तो यहां पर हम तीन का मल्टिप्लाई कर देंगे तो 24 कितना होता है 72 जो सुनियों की संख्या आएगी वो क्या आएगी 22 तो यही मारा आंसर हो गया यह कौन से option में यह तो option number B पर दिया गया तो option number 20 correct हो जाएगा दोस्तों क्या किया देखिए हमने लशकी संख्या को जब देखा तो यहाँ पर पर 5 का बाग दिया Qian चार जब देखा हमें 4 तो यहां पर 5 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि चार जो संख्या मारी 5 से छोंटी है अब क्या करेंगे 25 और 24 आये इसको अपस men Add करदेंगे तो यहां कर देखा 24 गएँ फिर हमने क्या देखा कि यहां मारी जो पावर लगी देखिए दोस्तों जो हमारा अंगला question है वो है पांच इंटू दस इंटू पंदरा इंटू डॉट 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 एकसो बीस में सुन्नेों की संख्या ग्यात कीजिए जब भी दोस्तों ऐसा question मिले तो हमें सबसे पहले देखना है कि यहाँ पर series हमारी क्या है? तो हमें क्या करना है? देखिए जब भी हमारी series 5 के multiple में हो तो हमें क्या करना है? दो का भाग देना है अभी तक हम किसका भाग दे रहे थे? पांच का और जब भी हमें 5 की series मिले तो यहाँ पर हमें 5 का multiple की series मिले तो हमें क्या करना है? तो हमने 5 common ले लिया, तो यहां से क्या बचेगा? 5 common ले लिया, तो यहां से बचेगा 10, फिर क्या बचेगा? पांच फ्रीश का ब्चेगा? अब क्या करेंगे देखिए? जब इसमें 5 का भाग देंगे, तो यहां पर कितना आजाएगा? देखिए 1 into 2 into 3 यहाँ पर 5 दूनी 10 और यहाँ पर कितना बचा 5 दूनी 10 दो बचा 5 ओको 20 यहाँ पर आजाएगा 24 अब क्या करेंगे 24 पंचे 120 होता है देखिए अब क्या करेंगे जो हमारा 24 लाष्ट की संख्या हमें देखनी है जो हमारा 24 आया है इसमें हमें 2 से भाग देना है जो हम 2 से भाग देंगे तो यहाँ पर कितना आएगा 24 में हम 2 से भाग देंगे तो कितना आएगा देखिए यहाँ पर आजाएगा 12 अब देखिए जो 12 आया है यह हमारी 2 से संख्या बढ़ी है इसमें फिर से बाग चला जाएगा दो का तो हम फिर से बारा में दो का बाग देंगे तो कितना आएगा यहाँ पर आएगा दू छंग बारा तो यहाँ पर छै आगया आप देखते हैं जो हमारी छै आई है इसमें क्या 2 से भाग चला जाएगा तो बिल्कुल चला जाएगा क्योंकि जो 6 संख्या है वो 2 से बड़ी है तो हम फिर से 6 में 2 का भाग देंगे तो कितना आएगा यहां पर आजाएगा 2, 3, 6, 3 आ गया देखिए जो मारी 3 आया है इसमें 2 का भाग फिर से चला जाएगा क्योंकि जो 3 संख्या है वो 2 से बड़ी है तो हम फिर से भाग देंगे 3 में 2 का तो यहां पर कितने बार गया 2, 1, 2 अब जो देखिए 1 आया है इसमें 2 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि 2 संख्या जो मारी है वो एक से छोटी है अब क्या करेंगे इसको आपस में add कर देंगे और जो भी संख्या में प्राप्त होगी वही मारी क्या होगी सुन्यों की संख्या जब हमने इसको आपस में add किया तो 12 प्लस 6 प्लस 3 प्लस 1 करेंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा 12, 6, 18, 13, 21 और एक 22 जो सुन्यों की संख्या प्राप्त होगी वह क्या होगी 22 तो यह कौन से option में है तो option number C पर दिया गया है तो option number C is correct हो जाएगा तो इस question को फिर से एक बार समझते हैं यह question बहुत ही important है देखिए जब भी हमें 5 की series मिले तो हमें क्या करना है सबसे पहले देखना है कि 5 की series में 2 से भाग देना है अभी तक हम क्या करते थे अभी तक हम 5 का भाग देते थे क्योंकि वह 1 की series मिलती थी हमें यहां पर हमें 5 के multiple की series मिली तो हमें देखना है हमें 2 का भाग देना है फिर हमें क्य करना है देखिए हमने इसमें जब पांच को भी लिया तो यहां पक्या किसंख्या यहां पर चौबिस आया जो लाश्ट की संक्या उसमें हमें टू का भाग देना है चौबिस में हमने जब टू का भाग दिया तो बारा आ गया देखिए बारा में फिर से टू का भाग चला जाएगा तो यहां पर हमने जब बारा में टू का भाग दिया तो कितना गया च्छै आ गया और को आपस में add कर देंगे जह हमने add किया 12 6 और 3 प्लस एक को add किया तो यहाँ पर कितना आ गया 22 और यही मारा क्या हो गया answer तो दोस्तों आते हैं इसी प्रकार से एंगले question पर जो अंगला question है उसे देख लेते हैं देखिए जो अंगला question है वो है 5 इंटू 10 इंटू 15 इंटू 20 इंटू .200 में सुन्यों की संख्या ग्यात कीजिए तो इस question को हमें solve करने के लिए हमने उपर वाले question में आपको क्या बताया है देखिए हमने अंगले वाले question में आपको बताया है कि जब भी हमें 5 के multiple में series मिले तो हमें क्या करना है हमें 2 का भाग देना है तो सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे 5 का common लेंगे तो यहां से क्या बचेगा 5 इंटू 5 दूनी 10 इंटू 5 तिया 15 इंटू 5 चोको बेस इसी परकार से series जांगे चली जाएगी और जो हम 200 में 5 का भाग देंगे तो कितने बार जाएगा दो पांचों को 20 चालिस बार चला जाएगा अब हमें क्या करना है देखिए जो हमारी last की संक्या 40 आई है इसमें हमें 2 का भाग देना है क्योंकि पांच के multiple में मारी series थी तो हमें 2 का भाग द फिर से देखना है कि 10 जो हमारी है वो 2 से बड़ी संक्या है तो यहां पर फिर हमें 10 में 2 का भाग देना है 10 में 2 का भाग दिया तो यहां पर कितना गया पांच अब देखिए जो पांच आया है यह दो से बड़ी है चोटी तो बड़ी संक्या है तो फिर से हमारा 5 में 2 का भ नहीं जाएगा तो अब हमें क्या करना है इनको सब को आपस में एड कर देना है देखिए जब इनको सब को आपस में एड करेंगे तो कितना होता है पैंतिस दो होता है 37 371 38 तो सुन्यों कि संक्या इसमें कितनी प्राप्ट हो गई 38 और 38 यह कौन से ऑप्सन में दिया गया तो ऑप्सन नंबर यह पर दिया गया तो ऑप्सन नंबर एच करेक्ट हो जाएगा दोस्तों इसको एक बार फिर से समझते हैं कुश्चन को देखिए ज इसी प्रकार से स्रीच आँगे चली जाएगी जब दोसों में पांच का भाग देंगे इसक इतना आएगा 40 फिर हमें जो चालिस में दो का भाग देना है क्योंकि यह 5 के मल्टिपल में स्रीच थी जब ने 40 में 2 का भाग दिया कितने बार गया 20 बार जब 20 को देखा तो यह दो से बड़ी है तो बीस में हमने फिर से दो का बाग दिया कितने बार गया दस बार दस में हमने फिर से दो का बाग दिया कितने बार गया पांच बार पांच में हमने फिर से दो का बाग दिया कितने बार गया दो बार जो दो बार गया है इसमें फिर से दो का बाग चला तो थैंक्स दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वेल आइकन को जरूर प्रेज कर लें ताकि जो भी वीडियो डालें उसका अपडेट आप लोगों को लगातार मिलता रहे है तो अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक और शेयर कमेंट करना बिलकुल ना भूलें थैंक्यू धन्वाद